Hey everyone, welcome back to my channel. Today I am going to show you how to log in और how to register yourself on 11th admission dot O R G. तो जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो आपके स्क्रीन पे है। एंड जब आप इसे जाके किसी भी क्रोम में, गूगल पे इसे लॉगिन करोगे तो आपके पास चार ऑप्शंस आएंगे। मुंबई, पुणे, नागपुर, अमरावती, ये सारे चार सब डिविजन्स आएंगे Maharashtra के। जहाँ पे, जहाँ से भी हो आप वहाँ पे आके आपको क्लिक करना है। और जो ये एडमिशन होने वाला है वो दो, दो, दो पार्ट में होने वाला है। Part-1 होगा जहाँ पे आपको रजिस्टर्ड करना होगा खुद को, और पार्ट टू होगा जहाँ पे कैप फॉर्म होगा। तो Part-1 में आपको आपके लॉगिन आईडी पासवर्ड क्रिएट करना होगा, बेसिक डिटेल्स भरनी होगी, आपके एड्रेस को फुलफिल करना होगा, रिजर्वेशन कैटेगरीज को डालना होगा, डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना होगा, और जो उसकी बेसिक पे होती है यानी कि जो भी फीस होगी गवर्नमेंट की वो आपको ऑनलाइन जो है पेमेंट करनी है। तो ये तो हो गया आपका बेसिक जहाँ पे आप Part-1 भरेंगे। पार्ट टू का जो फॉर्म होगा वो कैप का फॉर्म होता है जहाँ पर आप अपने कॉल-, मनपसंद कॉलेज को सिलेक्ट करते हैं। चलिए Part-1 को देखते हैं कैसे भरना है। तो जैसे कि आप देख रहे हो, पहले आपको, अ, स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन क्लिक करने के बाद आपको पहले खुद को रजिस्टर्ड करना है, ठीक है। और टाइम टू टाइम आपको, अ, इस वेबसाइट पे जाके, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके सारे डिटेल्स अपडेट को टाइम टू टाइम देखते रहना है, अपने आप को खुद को अपडेट करते रहना है, फिर अकॉर्डिंगली आपकी चीज़ें आ-, आसानी से हो पाएंगी, ठीक है। तो जैसे कि आपने स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन पे अगर जो क्लिक करोगे आप, तो आपके सामने एक नया टैब खुलेगा इस तरीके का, ठीक है, जहाँ पे आपको ऑप्शन दिए होंगे। जैसे तीन ऑप्शन यहाँ पे मुं-, अ, विद इन मुंबई, अगर मुंबई के अंदर हो आप, आउटसाइड मुंबई जैसे पुणे को हो, अमरावती के हो, या आउटसाइड Maharashtra जैसे गुजरात के हो। तो यहाँ पे एप्लीकेशन स्टेटस आएगा, फ्रेशर हो, रिपीटर हो, या फिर आप, अ, कह सकते हो प्रीवियसली पास्ड आउट हुए या गैप हुआ है, वो सारी चीज़ें भी आपको यहाँ पे देखनी होगी, ठीक है। फिर आपको आपका बोर्ड सिलेक्ट करना होगा, एसएससी बोर्ड है, सीबीएसई बोर्ड है, को जो भी बोर्ड है आप उसको प्रॉपरली सिलेक्ट करोगे। देखो इसके किसी भी ऑप्शंस में आपको कंफ्यूज नहीं होना है, कंफ्यूज हो गए तो प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट उसके स्क्रॉल करके नीचे आओगे तो आपको आपका सीट नंबर डालना है, मंथ ऑफ एग्ज़ाम, कौन से मंथ में एग्ज़ाम था, कौन से ईयर में एग्ज़ाम दिया है, एंड प्लस अपना पूरा नाम मार्कशीट से देखकर भरना है, आपका करस्पॉन्डेंस एड्रेस, सिक्योरिटी कोड में आपके जो भी ऑप्शंस वहाँ पे है एक सिलेक्ट कर सकते हो। एंड हम रिमेंबर, हमेशा जब आप पासवर्ड क्रिएट करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मेरा नाम सोनल है तो Sonal at the rate one two three इस तरीके का अगर आप पासवर्ड डालेंगे तो आपको हमेशा याद रहेगा और आप भूलोगे नहीं लॉगिन करने के टाइम पे। और जब कैप्चा की बात आती है तो जो भी डिटेल जो भी यहाँ पे किया हुआ है, कैप्स लॉक नंबर जो भी है, वो आप उसको जाके रजिस्टर पे क्लिक कर देंगे तो आप रजिस्टर्ड हो जाएंगे आगे के प्रोसेस के लिए, यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म को भरने के लिए, ठीक है।
जैसे आप क्लिक करते हो तो आपको सारी डिटेल रीड करनी है और आप करेक्ट नहीं करेक्ट है, अगर करेक्ट है तो उस पर क्लिक करना है एंड आपको आगे बढ़ना है आगे के प्रोसेस के लिए। तो जब आगे आप आगे के प्रोसेस में जाएंगे तो आपको दिखाई देगा कि यहाँ पे आपका रजिस्टर्ड जो है, रजिस्ट्रेशन जो है वो सक्सेसफुली हो चुका है और आपको लॉगिन आईडी और आपका नाम जो है वो आपके स्क्रीन पे दिखाएगा। इसका एक फ़ोटो लेके रख लो, आप कहीं पे सेव करके रख लो, क्योंकि ये आगे बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करता है बच्चों को। अब जो लॉगिन आईडी दिया हुआ है, जो पासवर्ड डाला था आपने, उसको डाल के आपको इसको लॉगिन करना है और कैप्चा एज यूजुअल जो यहाँ पर दिया है वो इसको डाल के लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें आएंगी जहाँ पे अभी इनकम्प्लीट है, तो जैसे रजिस्ट्रेशन डिटेल है, पासवर्ड है, ये सारी कैटेगरी है, क्वालिफिकेशन है, ये सारी चीज़ें आपको अपलोड करनी है। डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, आपकी बेसिक डिटेल्स को भरना है, फीस भरना है, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने मिल रही है। तो आप आपके सेव एंड नेक्स्ट पे जब क्लिक करोगे तो आगे आपको दिख रहा है, आपको डिटेल पूछी है, जेंडर पूछा है, डेट ऑफ बर्थ पूछा है, सीट नंबर पूछा है, यूडाइस नंबर पूछा है, जो जो चीज़ें आपको पता है और जो नहीं पता है वो आपको आपके एलसी मार्कशीट पे मिल जाती हैं, तो पैनिक बिल्कुल भी नहीं होना है। उसके बाद मोबाइल नंबर है, फिर दूसरा एक करस्पॉन्डेंस मोबाइल नंबर आप दे सकते हो या आप लैंडलाइन नंबर दे सकते हो अगर आपके घर में है तो, या आपका ईमेल आईडी आपका खुद का होना चाहिए, पापा मम्मी का है तो कोई इशू नहीं है, बट आपका खुद का होगा तो ज़्यादा बेटर होता है आपके सारे डिटेल के लिए, ठीक है। फिर जब आप आगे बढ़ोगे तो आगे बढ़ने के बाद आपको कॉन्स्टिट्यूशनल प्रिजर्वेशन पूछता है कि आप किसी कैटेगरी में आते हो क्या, अगर कैटेगरी है तो उसका सर्टिफिकेट भी चाहिए और कौन सी कैटेगरी में एडमिशन लेना है वो भी आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना पड़ेगा। फिर अदर ऑप्शंस में आता है कि आप हैंडीकैप हैं क्या, तो अगर आप हैं तो यस पे क्लिक करेंगे, नहीं है तो नहीं पे क्लिक करेंगे। Then आप किसी अफेक्टेड एरिया से हो क्या, जैसे कहीं पे बाढ़ आया, सुनामी आई थी, तो ऐसे अफेक्टेड एरिया से हो क्या, उस पर आपको क्लिक करना है अगर हो तो। और application parents from transferred on online process area, मतलब जो भी आपकी चीज़ें हैं यहाँ पे, और इस पे तो ऑलरेडी नो ही रहता है, तो आपको यहाँ पे ज़्यादा मगजमारी करने की ज़रूरत भी बिल्कुल नहीं है। तो ये आपके छोटे जो बेसिक बेसिक डिटेल्स है ये आपको अच्छी तरीके से देख के भरना, क्योंकि जो आप भरोगे यहाँ पे ना आपको उसका डॉक्यूमेंट एडमिशन के टाइम पे जो है वो आपको देना ही पड़ेगा, उसके बिना आपका प्रोसेस नहीं होगा। तो जो भी चीज़ें आप भर रहे हो बहुत डिटेलिंग के साथ और बहुत ही अच्छी तरीके से किसी से आप गाइड भी ले सकते हो। आगे स्क्रॉल करेंगे तो आपको नेक्स्ट आएगा कि आ, आप दिव्यांग पर्सन हैं क्या, फिर आप अर्थक्वेक अफेक्टेड हैं, अगेन तीन पॉइंट्स, फिर ऑनलाइन प्रोसेस है क्या, फिर whether applicant grandfather freedom fighter रहा है क्या, तो उसका भी बेनिफिट मिलता है, अगर है तो ज़रूर डालिएगा मेरे हिसाब से तो। And does application parents belong from the एक्स मैन सर्विस कैटेगरी से आते हैं क्या, वो अगर है तो भी स्पोर्ट क्या कोटा से या कैटेगरी से वो भी करना है आपको। एंड नेक्स्ट uh, जो है वो प्रोविज़न 2008 के हिसाब से जो चीज़ें हैं उसमें है तो वो भी डालना है आपको। और एडमिशन अंडर टेक्निकल रिजर्वेशन अगर आप में उसके अंदर ले रहे हो तो उसके अंदर भी आपको ये प्रोसेस फिल करना है। फिर नेक्स्ट जो नेक्स्ट जो आएगा वो आएगा आपका have you opted of the pre vocational courses, कोई वोकेशनल कोर्स किया है क्या आपने, या सर नो, माइनॉरिटी कोटा में आते हो क्या, कौन से माइनॉरिटी, मुस्लिम में आते हो, सिख में आते हो, या इन हाउस कोटा है आपका। सेम कॉलेज से अगर आप रहोगे, जैसे आपने उसी कॉलेज के सेम स्कूल से पढ़ाई की है तो इन हाउस कोटा आएगा, और अगर आपने नहीं किया है तो आप बाहर से एडमिशन ले सकते हो, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे क्लिक करना है एंड then आपको क्लिक करना है सेव एंड नेक्स्ट पे। तो जो भी डिटेल आप भर रहे हो, अगेन I am repeating, वो अच्छी तरीके से देख के भरना है, ठीक है। Then आप जब सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट आता है सेकेंडरी स्कूल। तो वहाँ पे आपको डालना है कि आपका गाइडेंस सेंटर आपको कहाँ चाहिए, और जैसे गाइडेंस सेंटर क्या हुआ, जैसे आप फॉर एग्जांपल कोई भी चीज़ में स्टक हो रहे हो तो आप कौन से आपके नियर बाय एरिया है जहाँ पर जाके आप गाइडेंस टीचर्स से ले सकते हो ताकि आपका एडमिशन स्मूथली हो। फिर नेक्स्ट प्रोसेस आता है डॉक्यूमेंट अपलोड का, जहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट है, नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट है और आपका under students of document submission. देखो जब डॉक्यूमेंट आप अपलोड करोगे तो मैं आपको एकदम बहुत ही बेसिक डिटेल बताऊंगी, ट्रिक बताऊंगी कि जहाँ पे आप क्या करो, आपके डॉक्यूमेंट का फ़ोटो लो, किसी भी पर्सन को सेंड करो एंड सेंड करके फिर अपने में ले लो, फिर वो अपलोड करो तो वो अपलोड आराम से हो जाता है। अगर बात करें इसकी फ़ीस की, तो इसकी फ़ीस जो है वो एक सौ पच्चीस रुपये है, वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ है, जो भी आपने अभी रजिस्ट्रेशन सॉरी एप्लीकेशन फॉर्म को भरा हुआ है। तो ये आपको ऑनलाइन पेमेंट ही करना है। यहाँ पे डेबिट कार्ड का यूज़ कर सकते हो आप, क्रेडिट कार्ड का यूज़ कर सकते हो और इंटरनेट बैंकिंग एल्स और यूपीआई का आप यूज़ कर सकते हो। तो जब आप फॉर्म भर के नेक्स्ट करोगे तो आपका ये एप्लीकेशन फॉर्म दिखेगा, जो भी आपने डिटेलिंग फिल की है सारे को स्क्रॉल करके अच्छे तरीके से देख लेना है, आपने कोई मिस्टेक की है क्या, या कुछ भी कहीं पे भी एक परसेंट भी रॉन्ग हुआ है क्या, सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से प्रॉपर वे में देखना है। एंड उसके बाद जो लास्ट ऑप्शन होता है वो होता है आप इसको आई क्लैरिफाई करोगे। मतलब आपने इसको डिक्लेयर कर दिया है कि मैंने सारी इन्फॉर्मेशन राइट भरी है एंड then अपने एप्लीकेशन फॉर्म को लॉक कर देना है, ठीक है? लॉक कर देने का बेनिफिट ये होगा कि आपके फॉर्म में फिर बाद में कोई भी चेंजेस नहीं आएँगे क्योंकि आपने उसको अच्छी तरीके से लॉक कर दिया है, ठीक है? तो ये तो फ़र्स्ट प्रोसेस या यानी कि पार्ट वन आपका हो चुका है। पार्ट टू के लिए आपको नोटिफिकेशन आएगा जहाँ पे आप कैप फॉर्म भरेंगे और कैप फॉर्म अभी तक कंटिन्यू चालू है, भरना स्टार्ट है। तो मैं आपको एक उसका भी डेमो दिखा दूँगी कि कैप फॉर्म किस तरीके से दिखता है और आपको कैसे कैसे आप उसको फुल कर, फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप आपके फॉर्म का प्रिंट आउट एक नहीं, मुझे मैं तो कहूँगी आप 10 से 12 प्रिंट आउट लेके रखो, क्योंकि जब आप एडमिशन के टाइम पे जाते हो तो आपको बहुत काम आता है, क्योंकि आपने जितना ज़ेरॉक्स लेकर रखा है फिर वो कहीं ना कहीं यहाँ सबमिट करना होता है, तीन कॉपी चार कॉपी जैसे ही कॉलेज डिमांड करता है। तो I would suggest कि आप दो तीन कॉपी।